और इसी बीच एक बड़ी खबर, दिल्ली पहुँचे बिहार के सीएम nitish kumar. NDA में शामिल होने के बाद उनका ये पहला दिल्ली का दौरा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से हो सकती है मुलाकात। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात। शाम पांच चार बजे पीएम मोदी और शाम पांच बजे अमित शाह से मुलाकात होगी, जो कि सोर्सेज हमें जानकारी दे रहे हैं। लेकिन ये बड़ी खबर है क्योंकि इससे पहले जी ट्वेंटी के दरमियान मुलाकात हुई थी, तब आपको याद होगा कि nitish kumar यहाँ पर आए थे, डिनर में शामिल हुए थे और उस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से मुलाकात करवाई थी nitish kumar की। लेकिन तब से लेकर के अब तक हालात बहुत ज्यादा बदल चुके हैं। अब बिहार में क्योंकि NDA की सरकार है, बारह तारीख को आ, फ्लोर टेस्ट होने वाला है और उससे ठीक पहले nitish kumar का ये दिल्ली दौरा जो कि बेहद अहम है। और जो तस्वीर सामने आ रही है वो ये बताती है कि nitish kumar यहाँ पर चार बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करेंगे, पांच बजे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात का कार्यक्रम है। केशव झा मेरे साथ मेरे सहयोगी तमाम जानकारी के साथ इस वक्त लाइव मौजूद हैं। केशव, nitish kumar का पहला दिल्ली दौरा बिहार में NDA की सरकार बनने के बाद, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग जो nitish kumar लगातार कर रहे हैं, बारह फरवरी को बिहार में फ्लोर टेस्ट होने वाला है, उससे ठीक पहले ये दौरा, सत्ताईस जो मंत्री पद के जो खाली सीट है उस पर भी लगातार चर्चा हो रही है और कयासों के बीच nitish kumar का ये दौरा प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से मुलाकात बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से भी होगी। क्या मायने इसके निकाले जाए और किन मुद्दों पर चर्चा संभव?
जी बिल्कुल प्रिया, आपने सही कहा। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का ये दिल्ली दौरा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि बिहार में NDA की सरकार बन गई है और बिहार में NDA की सरकार बनने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का ये पहला तीन दिवसीय दौरा है, जिस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात करेंगे बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar. और इस वक्त दिल्ली में अपने सरकारी आवास में मौजूद हैं बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar. और साथ ही साथ जेडीयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह भी इस वक्त nitish kumar से मुलाकात कर रहे हैं अंदर। कुछ देर बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने के लिए अपने आवास से निकलेंगे nitish kumar. लेकिन ये दौरा इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अब बिहार में NDA की सरकार बन गई है, तो वहीं कुछ महीनों बाद ही 2024 के लोकसभा के चुनाव है।
हम्म।
तो ऐसे में बिहार में NDA की सरकार बनने के बाद जो जेडीयू और बीजेपी का जो आप कह सकते हैं तालमेल है सीटों को लेकर, साथ ही बारह जनवरी को बिहार विधानसभा में फ्लोर टेस्ट होने हैं, साथ ही मंत्रिमंडल का विस्तार होना है और छह राज्यसभा सीट जो खाली हुए हैं बिहार में जिसपे चुनाव होने हैं, पंद्रह तारीख को नामांकन की प्रक्रिया है। तो इन तमाम बिंदुओं पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar, क्योंकि जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, इसलिए मिलकर खुद इन तमाम बिंदुओं पर चर्चा करेंगे।
हम्म।
और साथ ही साथ क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कई कार्यक्रम बिहार में लगा हुआ है, उस कार्यक्रम से रिलेटेड बातचीत भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar करेंगे।
हम्म।
और आपको याद होगा पिछले दिनों जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिया गया था, उस दौरान भी Nitish Kumar ने बाकायदा मीडिया में आकर प्रधानमंत्री का धन्यवाद, प्रधानमंत्री को धन्यवाद बोला था। लेकिन आज जब मुलाकात करेंगे तो इस मुलाकात में खासतौर से जननायक कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने की जिक्र करेंगे और उनको धन्यवाद देंगे।
हम्म।
इसके बाद आज या कल लाल कृष्ण आडवाणी से भी मुलाकात करने जा सकते हैं बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar, उनके आवास पर जाकर उनको बधाई देंगे क्योंकि उनको भी भारत रत्न दिया गया है।
हम्म।
और nitish kumar तब से NDA में है जब आडवाणी युग था और अटल बिहारी वाजपेयी के युग था भाजपा में, तो उन लोगों से जो कह सकते हैं करीबी रिश्ता था बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो कह सकते हैं तीन दिवसीय ये जो दौरा है प्रिया, वो बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar का बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि Bihar NDA, Bihar में NDA की सरकार बन गई है।
और वही वो वक्त था जब nitish kumar को सुशासन का टैग भी दिया गया था। वाजपेयी जी की तरफ से nitish kumar को सुशासन बाबू का टैग भी दिया गया था और उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से nitish kumar के कद में उस वक्त इजाफा हुआ। लेकिन सबसे बड़ी बात है केशव, क्योंकि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी nitish kumar की मुलाकात होगी तमाम कयासों के बीच, क्योंकि जनता दल यूनाइटेड की तो कमान nitish kumar के हाथों ही है, राष्ट्रीय अध्यक्ष वही हैं, तो क्या ये मांग करके चले कि सीट शेयरिंग को लेकर के भी चर्चा संभव है लोकसभा चुनाव को लेकर के?
बिल्कुल प्रिया, आपने सही कहा। देखिए, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं nitish kumar और बिहार के मुख्यमंत्री हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा है।
हम्म।
तो ऐसे में जेडीयू और बीजेपी के बीच जो 2024 के लोकसभा चुनाव में और जो छह राज्यसभा सीटें खाली हुई है जिसमें इसी मत चुनाव होने हैं, तो इन तमाम चीजों को लेकर जो सीटों की तालमेल है वो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ही करेंगे और बिहार के में जेडीयू के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं nitish kumar है।
हम्म।
तो ऐसे में जेपी नड्डा से आज मुलाकात करेंगे nitish kumar और दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में क्या सीटों का फॉर्मूला होगा उस पर भी जिक्र करेंगे। साथ ही साथ छह राज्यसभा के जो सीट खाली हो रहे हैं उसमें बीजेपी कितनी सीटों पर लड़ेगी और जेडीयू कितनी सीटों पर लड़ेगी, इन बातों को भी जिक्र जरूर वो करेंगे मुलाकात के दौरान।
हम्म।
लेकिन सबसे खास बात यह है कि 2024 के लोकसभा चुनाव कुछ महीनों बाद है, तो ऐसे में जो मौजूदा सांसदों की संख्या देखें तो 16 जेडीयू के सांसद हैं, 17 बीजेपी के हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में भी NDA के साथ nitish kumar ने चुनाव लड़ा था, उस वक्त भी 17-17 और 6 एलजेपी को सीटें गई थी।
हम्म हम्म।
तो क्योंकि इस बार NDA में कुछ और सहयोगी दल जुड़ गए हैं, तो ऐसे में सीटों के फॉर्मूला क्या होगा, क्या इस बार भी 2019 का फॉर्मूला अपनाया जाएगा या इस बार उससे कम दोनों पार्टी चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि इस बार चिराग पासवान भी है, जीतन मांझी भी है, Upendra कुशवाहा भी है और कह सकते हैं कि मुकेश सहनी भी आने वाले दिनों में NDA के साथ आ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन तमाम बिंदुओं को लेकर कि 2024 के लोकसभा चुनाव में सीटों का फॉर्मूला क्या रहेगा NDA में, इसका जिक्र भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ करेंगे।
हम्म। बिल्कुल, 2019 पे 17 सीटों पर चुनाव लड़ी थी जनता दल यूनाइटेड बिहार में और 17 में से 16 में जीत हासिल हुई थी। इस बार फॉर्मूला क्या होगा, इस पर सबकी निगाहें टिकी हैं। केशव, नजर बनाए रखेगा, आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे। फिलहाल के लिए बहुत धन्यवाद आपका तमाम बातचीत और जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।